IPL के पहले सीजन का पहला match, Brendon McCullum 158 run not out. वो किस टीम के तरफ से खेल रहे थे? KKR। अब ऐसी शुरुआत देख के किसी को भी लगेगा कि वाह, KKR क्या टीम है भाई, तगड़ी टीम है, ट्रॉफी तो यही उठाएगी। पर उस परफॉर्मेंस में तगड़ा वो प्लेयर था। टीम को तगड़ी होने के लिए एक पर्टिकुलर सैंपल स्पेस में अच्छा परफॉर्म करना पड़ता है, मतलब कि उसके 4-5 मैचेस के परफॉर्मेंस को आंका जाता है, जहां KKR शुरुआती कुछ सीजन्स में चूक रही थी। अब आप सोचिए, शुरुआत इतना विस्फोटक, पर KKR points table में छठे नंबर पर थी, अगले सीजन आखिरी पोजीशन पर, और उसके अगले साल मतलब कि तीसरी सीजन में फिर से छठे नंबर पर। टीम में इंडिविजुअल परफॉर्मेंस दिख रही थी, पर जब बात क्यूमुलेटिव परफॉर्मेंस की आती थी वो रिजल्ट्स में कन्वर्ट नहीं हो रही थी। इन 3 सालों में KKR team के कप्तान दादा थे। बदलाव देखने के लिए आपको मुश्किल फैसले लेने ही पड़ते हैं। KKR team के मैनेजमेंट ने साल 2011 में ऐसा ही एक बड़ा फैसला लिया। उसने उस वक्त IPL के इतिहास में सबसे महंगा प्लेयर खरीदा और उसे टीम का कप्तान बनाया। तो क्या साल 2011 में KKR team की किस्मत बदली और क्या KKR के फैंस अपने प्रिंस ऑफ कोलकाता के जगह पर किसी और को अपना कप्तान मान पाए? कैसे उस नए कप्तान ने टीम की बागडोर को संभाला और सबसे बड़ी बात, कैसे उसने इसी टीम को चेन्नई जैसी मजबूत टीम के खिलाफ जीत दिलाकर पहली बार IPL trophy जिताया? आइए जानते हैं आज के इस वीडियो में। सोचो जरा, क्या चाहिए होता है एक IPL team की किस्मत को पलटने के लिए? सिर्फ लीडरशिप, स्ट्रैटेजी या फिर कुछ और भी? आज हम बात करेंगे एक ऐसे ही लेजेंड की जिसने अपने दम पर कोलकाता नाइट राइडर्स की तकदीर ही बदल दी। हाँ, हम बात कर रहे हैं gautam gambhir की, जो ना ही सिर्फ एक कप्तान थे बल्कि एक गेम चेंजर भी। पर गंभीर इस टीम में आए कैसे? मतलब 2011 IPL के ऑक्शन में कोलकाता ने क्यों उन पर इतनी बड़ी बोली लगाई? IPL auction एक ऐसा मंच जहां हर प्लेयर की किस्मत का फैसला होता है, हर टीम को एक बजट मिलता है और फिर शुरू होती है बिडिंग की जंग। तो चलिए आपको ले चलते हैं 2011 के ऑक्शन की उस गर्मी में जहां KKR ने लिया एक बड़ा फैसला। gautam gambhir जो पहले दिल्ली के लिए खेलते थे, उनको KKR ने खरीदा एक रिकॉर्ड तोड़ अमाउंट $2.4 मिलियन में। KKR ने gautam gambhir को उनके लीडरशिप स्किल्स और प्रूवन ट्रैक रिकॉर्ड के लिए इतनी बड़ी रकम में खरीदा। गंभीर एक अनुभवी खिलाड़ी जो पहले भी IPL में अपने कप्तानी से दिल्ली डेयरडेविल्स को लीड कर चुके थे। क्या सीन था दोस्तों, हर बीट के साथ सस्पेंस बढ़ता गया और जब गंभीर का नाम आया तो पूरा हॉल सन्नाटा में डूब गया।
KKR ने बाजी मारी और गंभीर बन गए उस साल के सबसे महंगे खिलाड़ी। क्या आपने सोचा था कि गंभीर बनेंगे इतने महंगे खिलाड़ी? क्या आपको लगा था कि ये कदम KKR की तकदीर बदल देगी? पर KKR ने दादा को रिटेन तक नहीं किया। ऐसा क्यों? जब KKR ने 2011 के ऑक्शन में gautam gambhir को इतने बड़े दाम में खरीदा तो एक और बड़ी खबर ने सबको चौंकाया। KKR ने अपने प्रिंस ऑफ कोलकाता sourav ganguly को रिटेन तक नहीं किया। दादा, जिन्होंने कोलकाता के क्रिकेट प्रेमियों के दिलों में एक खास जगह बनाई थी, उनका ना होना एक इमोशनल मोमेंट था फैंस के लिए। मीडिया में डिबेट शुरू हो गई, फैंस के बीच मिक्स्ड रिएक्शंस आने लगे। कुछ लोग समझ गए कि बदलाव ज़रूरी है, लेकिन कई पुराने फैंस के लिए ये डिसीज़न दिल तोड़ने वाला था। KKR के CEO Venky Mysore के लिए ये डिसीज़न लेना इतना मुश्किल नहीं था, क्योंकि उनका मानना था कि टीम को एक नए डायरेक्शन में ले जाने के लिए ये ज़रूरी है। लेकिन कोलकाता के लोगों के लिए जो गांगुली को अपना हीरो मानते थे, उनके लिए ये डिसीज़न एक्सेप्ट करना आसान नहीं था। तो 2011 के ऑक्शन में जब KKR ने दादा का साथ छोड़ा, तब उस साल किसी भी टीम ने उन्हें नहीं खरीदा। पर अगले साल पुणे वॉरियर्स ने sourav ganguly prince of Kolkata को अपनी टीम में शामिल किया। तो क्या साल 2011 में KKR team की किस्मत बदली? उसे हम लोग आगे देखेंगे। पहले इस बात को देखते हैं कि क्या KKR के फैंस ने gautam gambhir को अपनाया था। तो इसे समझने के लिए थोड़ा सा आगे चलते हैं, क्योंकि ये तभी समझ आएगा जब दादा और गंभीर आमने सामने होंगे, और वो भी कहाँ? दादा के होम ग्राउंड और KKR team के भी होम ग्राउंड ईडन गार्डन में। आप समझ रहे हैं क्या माहौल था। साल 2012 KKR का मैच था पुणे वॉरियर्स के खिलाफ और ईडन गार्डन्स में एक अलग ही माहौल था। स्टेडियम डिवाइडेड था, आधा लाइट ब्लू पुणे के लिए और आधा पर्पल KKR के लिए। मीडिया में चर्चा थी कि बंगाल फिर से बट जाएगा, क्योंकि एक तरफ थे sourav gaungly जो पुणे को लीड कर रहे थे और दूसरी तरफ गंभीर जो KKR के कप्तान थे। मैच से पहले गंभीर को लग रहा था कि शायद कोलकाता के लोग उन्हें अपना नहीं पाएंगे, क्योंकि वो गांगुली को रिप्लेस कर रहे थे। लेकिन तभी एक होटल स्टाफ ने उन्हें एक मैसेज दिया जो उनके दिल को छू गया। स्टाफ ने कहा, मीडिया जो भी कहे, जो भी हो, KKR हमारी टीम है और हम KKR को अपने आखिरी खून की बूंद तक सपोर्ट करेंगे और आपको भी। जाइए और जीत के आइए। ये मैसेज भले ही एक इंडिविजुअल से आई थी, पर ये पूरे कोलकाता का गौतम और उनकी टीम को संदेश था। और फिर जो हुआ वो हिस्ट्री है। गंभीर ने अपने कप्तानी में KKR को 2 IPL title जितवाया और कोलकाता के लोगों ने उन्हें अपना हीरो मान लिया।
अरे रुको रुको, गंभीर ने 2011 में पहली बार टीम को प्लेऑफ्स तक पहुंचाया, ये तो बताओ कैसे? ठीक है, उससे पहले थोड़ी सी बात कर लेते हैं आप लोगों से। तो हम एक Q&A video कर रहे हैं, आप लोगों का जो सवाल है चैनल से रिलेटेड, कोई फीडबैक वीडियो से रिलेटेड, और अगर मेरे बारे में कुछ जानना है तो नीचे कमेंट में अपने सवाल लिखिए। उस Q&A video में इन सब सवालों का जवाब आप लोगों को देंगे। तो चलिए कहानी में आगे बढ़ते हैं। उनका लीडरशिप स्टाइल एकदम यूनिक था। वो अपने प्लेयर्स को समझते थे और उनसे बेस्ट परफॉर्मेंस निकलवाने के लिए पॉजिटिव मोटिवेशन का इस्तेमाल करते थे, लेकिन जब ज़रूरत पड़ती थी तो वो स्ट्रिक्ट भी हो जाते थे। गंभीर के डिसीजंस ने KKR को नई पहचान दी। उन्होंने टीम को एकजुट किया और हर प्लेयर को उसकी कैपेबिलिटी के हिसाब से यूज़ किया। उनका स्ट्रेटेजिक माइंड और मैच सिचुएशंस में लिए गए स्मार्ट डिसीजंस ने KKR को 2 IPL trophies जीतने में मदद की। तो इस तरह से गंभीर ने टीम की बागडोर को संभाला और साल 2011 में टीम को प्लेऑफ्स तक पहुंचाया। पर वो एलिमिनेटर में मुंबई से हार गई, लेकिन इस सीज़न टीम का परफॉर्मेंस इस सैंपल स्पेस में बेहतर था और टीम सच में तगड़ी दिख रही थी। तो अब सवाल उठता है कि KKR ने 2012 में कैसे चेन्नई जैसे स्ट्रॉन्ग टीम को हराकर पहला IPL title जीता। 2012 IPL final, Chennai की गर्मी में CSK और KKR के बीच सीन सेट है हाई वोल्टेज ड्रामा के लिए। CSK ने पहले बैटिंग करते हुए एक विशाल स्कोर खड़ा किया 190 फॉर 3, लेकिन KKR के लिए असली गेम चेंजर बने मानविंदर बिस्ला, जिन्होंने सिर्फ 48 बॉल्स में 89 रन की धमाकेदार इनिंग्स खेली। उनके साथ थे जैक कैलिस, जो एक चट्टान की तरह क्रीज पर टिक गए और 49 बॉल्स पर 69 रन बनाया। मैच का क्लाइमैक्स था लास्ट ओवर, जहां हर बॉल पर फैंस की सांसें थमी हुई थी। KKR की जीत, CSK की हार और पूरा स्टेडियम जैसे कि सस्पेंस थ्रिलर का क्लाइमैक्स देख रहा हो। आखिर में KKR ने जीत हासिल की और इतिहास रच दिया। तो बताइए, आप कहाँ थे जब 2012 IPL final का लास्ट ओवर चल रहा था? क्या आपको याद है वो पल जब KKR ने अपना पहला IPL trophy उठाया था? तो दोस्तों, जब हम gautam gambhir की बात करते हैं तो उनका असर KKR पर सिर्फ पॉइंट्स टेबल में ही नहीं बल्कि हर KKR fans के दिल में भी देखा जा सकता है। उन्होंने ना सिर्फ टीम को जीत दिलाई बल्कि एक ऐसी विरासत छोड़ी है जो शायद ही कभी मैच की जा सके। गंभीर के आने से KKR team एक फैमिली बन गई जिसमें हर प्लेयर ने एक दूसरे के लिए खेला और जीता। गंभीर की कप्तानी ने KKR को नई पहचान दी और उनके अंडर टीम ने अपना पहला IPL trophy उठाया। 2014 में दूसरा, और इस बार SRK ने KKR के लिए उन्हें वापस बुलाया, जिसका रिजल्ट साफ देखा जा सकता है। उनका लीडरशिप स्टाइल, उनकी मैच रीडिंग और उनकी कूलनेस अंडर प्रेशर ने उन्हें एक अलग ही मुकाम पर पहुंचाया। KKR के फैंस आज भी उन्हें याद करते हैं और उनकी कंट्रीब्यूशन को सैल्यूट करते हैं।
तो इस वीडियो में हमने देखा कि Gambhir को 2011 IPL auction में भारी भरकम प्राइस पे ख़रीदा गया था। तो क्या इस प्राइस का प्रेशर उन पर था? नहीं। इस तरह आप लोग अगर जानना चाहते हैं कि जब राहुल तेवतिया को 3 करोड़ के प्राइस टैग पे ख़रीदा गया तो कैसे उन्होंने इस प्राइस टैग को जस्टिफाई किया, इस वीडियो को देखने के लिए यहाँ क्लिक करिए। तो अगर आपको ये वीडियो पसंद आई है तो इसे लाइक करें, हमारे चैनल को अब तक सब्सक्राइब नहीं किया है तो कर लें। मिलते हैं अगले वीडियो में, तब तक के लिए ख्याल रखें अपना और अपनों का।